नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। H P L T TET, L T commission और pgt hindi commission की जो तैयारियां कर रहे हैं स्टूडेंट, उनके लिए हमारी ये प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ लगातार चल रही है और आज हम आपके बीच में इसका जो नाइन्थ पार्ट है वो लेकर के आए हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे इससे पहले के जो आठ पार्ट्स हैं वो नहीं देखे हैं तो आप उनको भी एक बार जाके चेक कर सकते हैं। लगभग लगभग आपको दो सौ के आसपास प्रश्न उसमें मिल जाएंगे। तो अगर आप तैयारियां करना चाहते हैं वाकई में तो आपके लिए यहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प मैं समझता हूँ कि हो जाएगी। और आप जो है निरंतर यहाँ से इन क्वेश्चन से जो हमारे पास अभी तक शायद दो सौ के आसपास क्वेश्चन हमने इसमें अपलोड कर दिए हैं, तो उनको अगर आपने अच्छी तरीके से देखा होगा तो कम से कम आपने कम से कम पाँच सौ क्वेश्चन उससे ज़रूर बनाए होंगे नए, ये मैं उम्मीद करता हूँ। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर हम आपको यूं ही मिलेंगे फिर दोबारा कभी स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के अपने पहले प्रश्न की ओर और देखते हैं कि किस तरीके के प्रश्न जो हैं वो आज हमने आपके बीच रखे हैं। तो आज हमारे जो मैक्सिमम क्वेश्चन है देखिए वो रहेंगे हमारा नाटक, निबंध और आलोचना। ये जो तीन विधाएं हैं इनको लेकर के हमने रखा है और इससे बाद वाली जो प्रश्नोत्तरी रहेगी हिंदी उपन्यास और कहानियों पर। तो हमारा आज का पहला प्रश्न है, नाटक को अवस्था का अनुकरण किस भारतीय चिंतक ने कहा है? तो यहाँ पर आप देखेंगे कि धनंजय का ये कथन है और इस तरीके के प्रश्न यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको पूछे जाते हैं, खासकर lt tet और कमीशन में दोनों ही एग्जाम में। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक को कहा था नट लोगों की कला का नाम, धनंजय कहते हैं अवस्था का अनुकरण, जबकि भरत मुनि ने ब्रह्मा से, ब्रह्मा जी ने ऋग्वेद से बोला कि पाठ लिया, सामवेद से गान, यजुर्वेद से अभिनय और अथर्ववेद से रस लेकर इसने नाटक नामक पंचम वेद की रचना की है। तो यहाँ पर कई बार ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि पंचम वेद जो है वो नाटक को किसने कहा था, तो ये बात भी आपने याद रख लेनी है, ये भरत मुनि ने कहा था नाटक को पंचम वेद। बाबू गुलाब राय का कथन है, देखिए ये कहते हैं कि नाटक में जीवन की अनुकृति को शब्दगत संकेतों में संकुचित करके उसको सजीव पात्रों द्वारा एक चलते फिरते सप्राण रूप में अंकित किया जाता है। तो ये था बाबू गुलाब राय का कथन। तो नाटकों के बारे में जो अलग अलग विद्वानों के कथन है इनको आप देखिए। इसके अलावा पाश्चात्य चिंतकों के भी कथन रहे, उनको भी देखना जरूरी है। यहाँ पर आता है कि असंगत कौन सा था इसमें से, तो यहाँ पर जो भी हैं ये सारे के सारे क्या हैं, बिल्कुल सही हैं। विष्कंभक, प्रवेशिका, चूलिका, अंकास्य और अंकावतार ये अर्थोपक्षेपक हैं। अर्थोपक्षेपक को हम सूच्य भी कहते हैं। सूच्य का मतलब होता है कि हमारे नाटक में जिन चीज़ों को हम प्रदर्शित नहीं कर सकते उनको हम सूचना के जरिए प्रदर्शित करते हैं, तो ये कथावस्तु के अंतर्गत आता है। बीज बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य ये अर्थ प्रकृतियां हैं, ये भी हमारी कथावस्तु का ही एक भेद है। मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन ये नाट्य संधियां हैं। तो इस तरीके से आपको ये भी ध्यान रख लेना है, जब हम नाटक के बारे में पढ़ते हैं तो उसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो ये था हमारा दूसरा प्रश्न।
तीसरे प्रश्न को और बढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, देखिए, अंधों का रंगमंच किसे कहा जाता है? तो ये प्रश्न बार बार आपको रिपीट होता रहता है, इसलिए यहाँ पर इसको रखा गया है। तो यहाँ पर जो अंधों का रंगमंच है, ये रेडियो नाटक को कहा जाता है। रेडियो एक श्रव्य माध्यम है। साहित्य की यह विधा जब रेडियो पर सुनी जाती है तो इस पर रेडियो नाटक की मोहर लग जाती है, यानी इसे रेडियो नाटक कहने लगते हैं। रेडियो जो है ये श्रव्य माध्यम है, अतः रेडियो नाटक भी श्रव्य होते हैं। उनमें ध्वनि की प्रधानता होती है। रामकुमार वर्मा ने रेडियो नाटक को ध्वनि नाटक कहा है है ना। इसे अंधे का सिनेमा भी कहा जाता है। मात्र सुनकर ही दृश्य जो है सुख की अनुभूति होती है। श्रोता कान को ही आंखें बना लेते हैं और नाटक का रसास्वादन करते हैं। तो रेडियो नाटक के बारे में भी आप एक बार जरूर थोड़ा सा पढ़ के जाएं। भारतेंदु की कौन सी कृति लास्य रूपक है? भारतेंदु हरिश्चंद्र से हमेशा इस तरीके का प्रश्न बनता है कि इनके नाटकों के जो रूप हैं वो क्या रहे हैं। तो यहाँ पर जो भारतेंदु की कृति लास्य रूपक थी, देखिए ये थी भारत दुर्दशा। भारत दुर्दशा नाट्यरासक या लास्य रूपक है। और ये लास्य रूपक जो है वो किस चीज़ का भेद है? आपके रूपक का भेद है या उपरूपक का भेद है, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इसके अलावा अंधेर नगरी जो है इनका प्रहसन है। प्रहसन होता है आपका देखिए हास्य और व्यंग्यात्मक। नील देवी था गीति रूपक, जबकि सती प्रताप इनका जो है पौराणिक नाटक माना जाता है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र से हमेशा आपको इस तरीके से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। एक पात्री नाटक इनका कौन सा है, ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। एक पात्री नाटक को क्या कहा जाता है, ये प्रश्न भी पूछा जाता है। कौन सा नाटक रामवृक्ष बेनीपुरी का है? तो यहाँ पर बहुत ही आसान सा प्रश्न था। देखिए जो अंबपाली है, ये जो नाटक है ये किसका रहा? ये रहेगा आपका रामवृक्ष बेनीपुरी का। इसके अलावा रक्षाबंधन हरिकृष्ण प्रेमी का प्रसिद्ध नाटक है। कंजूस की खोपड़ी गोविंद वल्लभ पंत एंड साथ ही साथ विशाख जो है ये जयशंकर प्रसाद का एक प्रसिद्ध महत्वपूर्ण जो नाटक माना जाता है, जो कलहण की राजतरंगिणी पर आधारित इनका नाटक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक लक्ष्मी नारायण लाल का नहीं है? तो यहाँ पर देखना लक्ष्मी नारायण लाल और लक्ष्मी नारायण मिश्र में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है। तो यहाँ पर जो राजयोग था ये लक्ष्मी नारायण मिश्र का है, बाकी जो है लक्ष्मी नारायण लाल के रहे। आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर इन दोनों के जो मुख्य मुख्य नाटक हैं वो रखे गए हैं, इनको आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो लक्ष्मी नारायण मिश्र के हैं देखिए राक्षस का मंदिर, सन्यासी, मुक्ति का रहस्य, आधी रात, सिंदूर की होली इत्यादि। जबकि लाल के जो नाटक हैं देखिए अंधा कुआं, मादा कैक्टस, सबरंग मोहभंग, पंचपुरुष, राम की लड़ाई, मिस्टर अभिमन्यु, कर्फ्यू, दूसरा दरवाजा इत्यादि इत्यादि। तो इन सब नाटकों को आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है और इन दोनों की आपको समझ होनी चाहिए। डेढ़ इंच मुस्कान किस विधा की रचना है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है ये भी। ये एक दलित नाटक है देखिए, जबकि आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, एक इंच मुस्कान ये किस विधा की रचना है, इसको आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इसको सहलेखन में लिखा गया था किन किन के द्वारा, ये भी आप बताइए। तो मोहनदास नैमिष राय का यह नाटक था देखिए डेढ़ इंच मुस्कान। इसके अलावा इन्होंने क्या क्या लिखे थे, अदालतनामा, क्या मुझे खरीदोगे, हेलो कॉमरेड जैसे दलित नाटक भी इन्होंने ही लिखे हैं। तो ये बात भी आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आज का, यहाँ पर लिखा है बंधु वर्मा और भीम वर्मा प्रसाद के किस नाटक के पात्र हैं? तो देखिए जो हिंदी के प्रसिद्ध प्रसिद्ध नाटक हैं उनके पात्रों के बारे में भी आपको पढ़ के जाने की जरूरत है। तो यहाँ पर जो था ये था स्कंदगुप्त के जो पात्र हैं। अजातशत्रु में बिंबिसार था, अजातशत्रु, गौतम, आनंद एंड देवदत्त हैं, जबकि स्कंदगुप्त में कुमारगुप्त, पर्णदत्त, भट्टारक, खिंगल, शर्बनाग, धातुसेन इत्यादि। चंद्रगुप्त के ये चाणक्य भी हैं, सिंहरण, वररुचि, अंभीक, सिकंदर, मेगस्थनीज। ध्रुवस्वामिनी में चंद्रगुप्त, रामगुप्त एंड शिखर स्वामी, पुरोहित, शकराज और खिंगल इत्यादि प्रमुख हैं। तो एक बार आप इनके जो स्त्री पात्र हैं उनको भी जरूर देखिएगा। सबसे बड़ा आदमी एकांकी के रचनाकार कौन है? देखिए यहाँ पर जो डायरेक्ट क्वेश्चन है ये भी, तो भगवती चरण वर्मा ने लिखा था सबसे बड़ा आदमी, जबकि मोहन राकेश का जो एकांकी है देखिए यह है बहुत बड़ा सवाल, अंडे के छिलके, सिपाही की माँ, रात बीतने तक, भुवनेश्वर के कारवां, ऊसर, स्ट्राइक, शैतान ये प्रमुख हैं। सुदर्शन की थी राजपूत की हार और भगवती चरण वर्मा का सबसे बड़ा आदमी, दो कलाकार, मैं और केवल मैं, इनको आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, महेंद्र नाथ के साथ व्यापार में धोखा इनमें से किसके द्वारा होता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक है। देखिए आपका जो लहरों के सॉरी जो आपका आधे अधूरे हैं उसका जो पात्र है जुनेजा है ना, वो व्यापार में धोखा इसके द्वारा होता है उसके साथ। ये सभी पात्र जो हैं आधे अधूरे नाटक के हैं। आधे अधूरे नाटक को समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक भी कहा जाता है एंड इसे माइलस्टोन भी कहा जाता है आधे अधूरे नाटक को ही। तो ये भी आपको याद रख लेना है जो आपका किस प्रकार का माइलस्टोन जो आपके आधुनिकता के नाटकों में। मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर जो आप प्रश्न निबंध से रखे गए हैं देखिए, तो निबंध में आप देखेंगे ये जो निबंध है अध्यापक पूर्ण सिंह का, और अध्यापक पूर्ण सिंह जो निबंधकार हैं ये किस युग के निबंधकार हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इनके यहाँ पर निबंध रखे गए हैं देखिए, सच्ची वीरता, मजदूरी और प्रेम, आचरण की सभ्यता, पवित्रता, कन्यादान, अमेरिका का मस्त कवि वॉल्ट विटमैन इत्यादि। अगला प्रश्न आता है एक बार फिर से आपके लिए यहाँ पर निबंधों से ही रखा गया है, संपत्ति शास्त्र के जो निबंधकार हैं वो कौन हैं? तो संपत्ति शास्त्र देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार इसको पूछा जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी का ये निबंध रहा है एंड महावीर प्रसाद द्विवेदी के जो अन्य निबंध हैं देखिए, भाषा और व्याकरण, कवि और कविता, नेपाल, आगरे की शाही इमारतें, प्रभात, आत्मनिवेदन, क्या हिंदी नाम की कोई भाषा नहीं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके निबंधों को बातों का संग्रह कहा है, जबकि इन्होंने शुक्ल के निबंधों को कहा था लेख मात्र। ये भी आपने ध्यान रख लेना है, एक दूसरे के लिए इन दोनों ने कहा है। और सबसे पहले महावीर प्रसाद द्विवेदी की ही आलोचना आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने की थी। अध्यापक पूर्ण सिंह ने कुल कितने निबंध लिखे हैं? एक बार फिर से यहाँ पर देखिए, अध्यापक पूर्ण सिंह से प्रश्न रखा गया है कि उन्होंने टोटल कितने निबंध लिखे थे, तो आठ उनके निबंध रहे हैं। आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम, सच्ची वीरता, कन्यादान, पवित्रता, अमेरिका का मस्त योगी वॉल्ट विटमैन, नैनों की गंगा और ब्रह्मकांति। तो ये आठ इनके निबंध हैं, इनको आप याद रख लीजिए। और ये आपके द्विवेदी युगीन निबंधकार हैं, इनको आपने जरूर याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रामविलास शर्मा की नहीं है? तो रामविलास शर्मा बहुत ही महत्वपूर्ण निबंधकार है, देखना, एक मार्क्सवादी समीक्षक और आलोचक हैं। इन्होंने अनुसंधान और आलोचना जो है वो नहीं लिखा था। ये जो रचना है ये डॉक्टर नगेंद्र की रचना है। डॉक्टर नगेंद्र के इसके अलावा कुछ अन्य जो निबंध रहे हैं, देखिए, विचार और अनुभूति, विचार और विवेचन, विचार विश्लेषण। तो एक जगह विचार शीर्षक से है, दूसरी जगह आलोचक की आस्था और आस्था के चरण। तो दूसरे में आपको आस्था और विचार याद रख लेना है ज़्यादातर इनसे, और इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, शिकार संबंधी निबंधों की रचना करने वाले प्रसिद्ध रचनाकार कौन हैं? तो यहाँ पर श्री राम जो रहे हैं ये शिकार संबंधी निबंधों की रचना करते हैं। एंड साथ ही साथ हिंदी में शिकार साहित्य का आरंभ भी इनसे ही माना जाता है। देखिए, शिकार साहित्य का आरंभ श्री राम शर्मा ने किया था। स्वयं भी बहुत बड़े शिकारी थे और जिम कार्बेट से उनके बड़े संबंध थे। शिकार संबंधी उनके ग्रंथ यहाँ पर रखे गए हैं, इनको आप एक बार देख लीजिएगा। एंड साथ ही साथ ही माना जाता है कि इन्होंने जितनी भी चीज़ें यहाँ पर देखिए शिकार से संबंधित ही लिखी हैं। और एक अच्छे बोला ये जाता था कि इनके एक हाथ में कलम और एक हाथ में जो है जो बंदूक रहती थी, इनके बारे में ये बात कही जाती है। निबंध को व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज किसने कहा है? तो निबंध के बारे में जो आलोचकों के मत हैं इनको आप देखिए। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने ये कहा था कि निबंध क्या है, व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज है। जबकि शुक्ल कहते हैं कि पद्य काव्य की कसौटी है तो निबंध गद्य की। बाबू गुलाब राय निबंध उस गद्य गद्य रचना को मानते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर किसी विषय का वर्णन या प्रतिपादन संबद्धता के साथ किया गया हो। श्याम सुंदर दास ने भी निबंध के बारे में कहा कि निबंध वह लेख है जिसमें किसी गहन विषय पर विस्तार पूर्वक और पांडित्यपूर्ण ढंग से विचार किया गया हो। तो इसके अलावा आप देखेंगे कि जो पाश्चात्य चिंतकों ने भी कहे थे, जैसे निबंध को बिखरावयुक्त चिंतन किसने कहा था, डिस्पर्स्ड मेडिटेशन जिसको कहा था, देखिए ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण ये पंक्ति है। आवारा भीड़ के खतरे, अपनी अपनी बीमारी और माटी कहे कुमार से निबंध के लेखक कौन है? तो ये थे हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई एक हास्य व्यंग्यात्मक निबंधकार रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जितने भी और नाम रहे हैं देखिए ये सारे के सारे ही हास्य व्यंग्यात्मक हैं। मनोहर श्याम जोशी, उस देश का यारो क्या कहना, शरद जोशी का जो निबंध है देखिए मैं और केवल मैं, एंड साथ ही साथ नरेंद्र कोहली गणतंत्र का गणित, हरिशंकर परसाई के तो खैर बहुत सारे हैं, उनको आप एक बार ज़रूर देखिए, वहाँ से प्रश्न आता रहता है। और परसाई से अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि इनके निबंध जो है वो किस विधा के अंतर्गत आते हैं या किस प्रकार के आते हैं, तो ये आप, आपने याद रख लेना है कि व्यंग्यात्मक निबंध। नई कहानी, संदर्भ और प्रकृति के रचनाकार कौन है? तो ये था आपके देवीशंकर अवस्थी। और देवीशंकर अवस्थी जो रहे हैं देखिए ये नई समीक्षा के रचनाकार माने जाते हैं और इनकी जो प्रमुख आलोचनात्मक कृतियां हैं भक्ति का संदर्भ, विवेक के रंग, आलोचना और आलोचना, रत्ना और आलोचना, रचना और आलोचना सॉरी, इसके अलावा आलोचना का द्वंद्व, ये इनकी प्रमुख समीक्षाएं रही हैं। तो जो भी आपके जो प्रमुख प्रमुख नाम है देखिए नई समीक्षा के, उनको आपने ज़रूर एक बार देखना है। हमारा आज का अगला प्रश्न है देखिए, हिंदी आलोचना में आदर्श किसे माना जाता है?
तो ये हम सब लोग जानते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं ये हिंदी आलोचना और निबंध के केंद्र में रहे हैं। एंड शुक्ल को हिंदी में वैज्ञानिक आलोचना का अनुसंधानकर्ता माना जाता है, साथ साथ इन्हें हिंदी का पथिकृत आचार्य भी कहते हैं। शुक्ल जी ने कला कला के लिए और कला जीवन के लिए ये जो दो मत रहे हैं इनका क्या किया इन्होंने समन्वय माना है कि ये बहुत ही ज़रूरी है और समन्वय से ही आपको याद रख लेना है कि इनकी जो समीक्षात्मक दृष्टि रही उस पर रामचरितमानस का गहरा प्रभाव रहा है और रामचरितमानस से ही समन्वय कनेक्ट है, क्योंकि तुलसीदास का जो संपूर्ण साहित्य है वो समन्वय की विराट चेष्टा माना जाता है। और ये कथन किसने कहा था कि तुलसीदास का सारा का सारा साहित्य समन्वय की विराट चेष्टा है, ये आप बता सकते हैं। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, प्रगतिवादी आलोचनात्मक समीक्षा के प्रणेता किसे माना जाता है? तो ये थे शिवदान सिंह चौहान। शिवदान सिंह चौहान ने उन्नीस सौ सैंतीस में प्रगतिशील साहित्य की आवश्यकता शीर्षक से एक निबंध लिखा और इसने प्रगतिवाद समीक्षा की शुरुआत वहीं से ही मानी गई। यह निबंध विशाल भारत नामक पत्रिका में प्रकाशित हुआ था, तो इसको आपने याद रख लेना है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर रामविलास शर्मा, नामवर सिंह, मुक्ति बोध वगैरह वगैरह जितने भी प्रमुख नाम हैं, देखिए ये सारे के सारे समीक्षात्मक जो प्रगतिवादी लेखक रहे हैं। तो ये थे आज के हमारे 20 क्वेश्चन। आई होप कि आप सब लोगों ने इन 20 प्रश्नों से बहुत सारे प्रश्न और भी बनाने की कोशिश की होगी। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए इस तरीके की बेहतर वीडियो हम बनाते रहेंगे और आपको हमेशा ऐसे ही नोटिफिकेशन तभी मिलती रहेगी। तो जय हिंद, शुक्रिया, इनकलाब जिंदाबाद।